अयोध्या को PM Modi की बड़ी सौगात मिलने वाली है। अयोध्या में PM Modi का रोड शो जारी है, जहां बताते चले कि श्री राम के नारे लगाते हुए लोग फूल बरसा कर PM Modi का स्वागत कर रहे हैं। PM Modi के स्वागत के लिए कई जिलों से पहुंचे हैं साधु संत। करीब 15 किलोमीटर का होगा ये रोड शो और रेलवे स्टेशन से एयरपोर्ट तक रोड शो होगा और 15 किलोमीटर का ये रोड शो बताया जा रहा है। तो बड़ी अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां आपको बताते चले कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रोड शो करेंगे। तो रोड शो कर रहे हैं, रोड शो जारी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, जिस दौरान जो भारी भीड़ है वो देखने को मिल रही है। अवधवासियों की ये भारी भीड़ है और लोगों के मन में एक अलग ही उत्साह, एक अलग ही जोश देखने को मिल रहा है। फूल यहाँ पर पुष्प वर्षा करते हुए नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही साथ आपको बताते चले जो ये रोड शो है पूरा 15 किलोमीटर लंबा ये रोड शो है, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एयरपोर्ट से निकलकर अयोध्या धाम स्टेशन पहुंचेंगे, जहां उसका उद्घाटन करते हुए नजर आएंगे। स्वागत के लिए जो अवधवासी है वो भी अब उमड़ पड़े हैं। बड़ी संख्या में अवधवासी यहाँ पर खड़े हैं, PM Modi का स्वागत करते हुए नजर आ रहे हैं। और 15 किलोमीटर लगभग ये लंबा रोड शो बताया जा रहा है, जो कि एयरपोर्ट से शुरू होकर अब अयोध्या धाम स्टेशन, रेलवे स्टेशन पर जाके खत्म होगा। वहां पर उद्घाटन करते हुए PM Modi नजर आएंगे। साथ ही साथ आपको बता दें कि PM Modi का ये दौरा काफ़ी अहम, काफ़ी ख़ास माना जा रहा है, कई मायनों में महत्वपूर्ण है। और इस दौरे के दौरान PM Modi अवधवासियों को कई बड़ी परियोजनाओं की सौगात देंगे। यहाँ पर 15,000 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो इन तस्वीरों के जरिए भी आप देख सकते हैं, ये अयोध्या से लाइव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का रोड शो जारी है। अवधवासियों के बीच से उनका काफिला गुजरता हुआ साफ तौर से नजर आ रहा है। हाथ हिलाकर अवधवासियों का भी यहाँ पर अभिवादन कर रहे हैं। सबसे तहे दिल से मिलते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ आपको बता दें कि यहाँ पर लोगों में भी एक अपार उत्साह, एक अपार उमंग देखने को मिल रही है। और यहाँ बता दें कि दूर दूर से साधु संत भी पहुंचे हैं PM Modi का स्वागत करने के लिए। बड़ी संख्या में साधु संतों का जो हुजूम है वो भी पहुंचा है। यहाँ पर जो लोग हैं अवधवासी वो भी पहुंचे और इस बीच जो छात्राएं हैं वो सांस्कृतिक नृत्य करती हुई नजर आ रही हैं और छात्रों ने शंख ध्वनि मंत्रों के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत किया है। और उनके साथ साथ आपको बताते चले कि PM Modi के स्वागत में कई जो अवधवासी है वो उमड़े हैं, बड़ी संख्या में हुजूम उमड़ा। तो पुष्प वर्षा 50 से ज्यादा जगहों पर रखी जाएगी। तो ये 15 किलोमीटर लंबा जो रोड शो है इसमें 50 से ज्यादा जगहें ऐसी हैं जहां पुष्प वर्षा होती हुई नजर आएगी। तो ये पंद्रह किलोमीटर लंबी रोड शो निकाला जा रहा है। लोगों के बीच से गुजरता हुआ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो काफिला है वो नजर आ रहा है। लोगों में भी खुशी और उमंग उत्साह देखने को मिल रहा है। वही उमंग और उत्साह खुशी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे पे भी देखने को मिल रही है, क्योंकि 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है, जिसको लेकर तमाम जो तैयारियां हैं फिलहाल पूरी कर ली गई हैं और इससे पहले लोगों तक पहुंचने का जो क्रम है वो देखने को मिल रहा है। लोगों के दिल को छूने का जो प्रधानमंत्री का कदम है वो देखने को मिल रहा है। तो देखिए किस तरह से यहाँ पर परियोजनाओं का शिलान्यास करते हुए नजर आ रहे हैं, लोकार्पण कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। बड़ी यहाँ पर परियोजना का लोकार्पण किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, देख सकते हैं लाइव तस्वीरें हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी शामिल हैं, वहां पर पहुंच चुके हैं। उन्होंने ही स्वागत किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास कर रहे हैं, यानी कि अयोध्या वासियों को बड़ी सौगात देते हुए नजर आ रहे हैं। लगभग पंद्रह हजार करोड़ रुपए की ये बड़ी सौगात है जो लोगों तक पहुंचाते हुए PM Modi नजर आएंगे। कहीं ना कहीं काफी ज्यादा फायदा भी मिलेगा लोगों को, क्योंकि अब जब जिस तरह से पूरा अयोध्या राम मंदिर का निर्माण हो जाएगा, उसके बाद जो पर्यटन का क्षेत्र है उसको भी कहीं ना कहीं अयोध्या में बढ़ावा मिलता हुआ साफ तौर से नजर आएगा, क्योंकि पूरी तरह से दिमाग में रख के सारी चीजों की परिकल्पना करके आगे निर्माण किया जा रहा है कि पर्यटन के दृष्टि से भी काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसको लेकर तमाम जो व्यवस्थाएं, ट्रेनें वो भी चलाई जा रही कि आने वाला जो पर्यटक है उसको किसी भी तरह की कोई भी परेशानी ना हो, इसके मद्देनजर रखते हुए तमाम जो तैयारियां हैं वो की जा रही हैं। और अगर यहाँ पर पर्यटन के दृष्टि से देखिए पर्यटन बढ़ता है तो कहीं ना कहीं अयोध्या में रेवेन्यू भी अच्छा खासा जनरेट होगा, जिससे आम लोगों को जरूर फायदा मिलेगा। वहां पर जो बेरोजगारी के तमाम आ, लोग परेशान हैं उनकी उनको भी बेरोजगारी से कहीं ना कहीं समाधान मिलता हुआ भी नजर आएगा। नौकरियों के जो अवसर है वो भी आमतौर पर बढ़ते हुए नजर आएंगे। तो कई मायनों में महत्वपूर्ण है, कई मायनों में आ, ये सफल पूरी तरह से साबित करने की जो पूरी कोशिश है, पूरी झोंकती हुई ताकत नजर आ रही है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यहाँ पहुंचे हैं, लोगों से अपने तहे दिल से मिलते हुए, अभिवादन करते हुए नजर आए। उनके साथ साथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी मौजूद है। योगी आदित्यनाथ ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एयरपोर्ट पर भव्य स्वागत किया, वहां से PM Modi को रिसीव किया और इसके साथ ही रोड शो का आगाज कर दिया और रोड शो एयरपोर्ट से शुरू होकर रेलवे स्टेशन तक पहुँचा है। अवध धाम रेलवे स्टेशन पे पहुंचकर वहाँ पर उद्घाटन करते हुए नजर आए हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो देख सकते हैं लाइव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पहुँचे हैं और तमाम चीजों के तमाम कार्यक्रमों में शिरकत करते हुए भी नजर आ रहे हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी मौजूद हैं, साथ ही साथ यहाँ पर उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य भी मौजूद हैं, ब्रजेश पाठक भी मौजूद हैं। तो यहाँ पर तमाम जो नेतागण मंत्रीगण हैं वो मौजूद है। उप मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के मौजूद है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ और यहाँ पर समीक्षा करते हुए नजर आ रहे हैं। तो देख सकते हैं कि किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक एक चीज के बारे में जानकारी ले रहे हैं, बारीकी से चीजों को समझ रहे हैं यहाँ पर कि क्या कुछ जो पूरा कार्यक्रम है वो तय किया जा रहा है, आगे की रणनीति क्या कुछ रहने वाली है कार्यक्रम की, राम मंदिर को लेकर किस तरह से आगे जो कार्यक्रम होगा वो तय किया जाएगा। तो तमाम चीजों के बारे में यहाँ पर समझते हुए, चर्चा करते हुए नजर आ रहे हैं। इन तस्वीरों के जरिए देख सकते हैं जहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद है, उनके साथ साथ कई मंत्री भी मौजूद है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य समेत तमाम नेता मौजूद हैं। तो तस्वीरें हम सीधे आपको दिखा रहे हैं अयोध्या से लाइव तस्वीरें हैं जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुँचे हैं कार्यक्रम में और यहां पर रोड शो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यहां पर जारी था। उसके बाद अब आगे कार्यक्रम को बढ़ाते हुए पहुँचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और तमाम चीजों की जानकारी लेते हुए, समीक्षा करते हुए नजर आ रहे हैं। उनके साथ साथ यहाँ पर अन्य मंत्री भी मौजूद हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य, ब्रजेश पाठक समेत तमाम नेता यहाँ मौजूद है और तमाम चीजों की जानकारी लेते हुए भी नजर आ रहे हैं। और आपको बताते चले कि 22 जनवरी 2024 को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है। इसको लेकर तैयारियां बखूबी देखने को मिल रही है। उसी को लेकर यहाँ चर्चा करते हुए PM Modi नजर आ रहे हैं और किस तरह से कार्यक्रम रखना है, क्या चीजें रहेंगी, क्या रणनीति बनेगी, तमाम चीजें समझते हुए नजर आ रहे। तो तस्वीरों के जरिए देख सकते हैं, क्योंकि इससे पहले हमने देखा कि 15 किलोमीटर लंबा जो रोड शो था वो तय किया और उस दौरान बड़ी संख्या में, भारी मात्रा में जो लोगों की उपस्थिति है वो देखने को मिली है। यहाँ पर जो लोग हैं उन्होंने अपनी अपनी उपस्थिति दर्ज की और अलग अलग जगहों से बड़ी संख्या में साधु संत भी पहुँचे PM Modi के स्वागत के लिए। उनके साथ ही छात्र छात्राएँ भी थी, जो छात्राओं ने सांस्कृतिक नृत्य किया तो वहीं छात्रों ने भी भव्य स्वागत किया मंत्रोच्चारण के साथ। और इसके साथ साथ आपको बताते चले 50 से अधिक जगहों पर पुष्प वर्षा की गई, तो कई मायनों में महत्वपूर्ण है और भव्य स्वागत किया गया। लेकिन आगे अगर बात की जाए पर्यटन की दृष्टि से राम मंदिर के लिए तो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है और कई क्षेत्र में फायदा मिलता हुआ अवश्य नजर आएगा। कहीं ना कहीं बेरोजगारी में भी लोगों को फायदा पहुंचाएगा, लोगों को रोजगार मिलने के जो अवसर हैं वो भी बढ़ जाएंगे, क्योंकि राम मंदिर का निर्माण किया जा रहा है। उसके बाद जब पर्यटन की दृष्टि से यहाँ देखा जाए तो तमाम चीजें बढ़ती हुई नजर आएंगी। पर्यटक यहाँ पर बड़ी संख्या में पहुंचेगा, क्योंकि अब जब राम लला की प्राण प्रतिष्ठा हो जाएगी उस दौरान भी भारी भीड़ देखने को मिलेगी और उसके लिए भी अलग से ट्रेनें चलाई जा रही कि लोगों को कोई दिक्कतें ना हो, आराम से पहुंच सके। और इसके अलग ही आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी छह वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाएंगे और इसके साथ साथ दो अमृत भारत ट्रेनों को भी हरी झंडी दिखाएंगे। यानी कि कहीं ना कहीं लोगों को हर जरिए से रोजगार मिलता हुआ भी नजर आएगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से भी लोगों को बड़ी सौगात मिलने जा रही है। इन सभी चीजों की ये बड़ी सौगात पंद्रह हजार करोड़ रुपए की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करने जा रहे हैं। तो पर्यटन के क्षेत्र में कहीं ना कहीं जरूर बढ़ावा मिलेगा, जिसको लेकर जो लोगों को रोजगार है, जो लोग बेरोजगार हैं उनको रोजगार अवश्य मिलता हुआ नजर आएगा। फिलहाल अगर रेवेन्यू की बात कर ले तो वो हर तरफ से भी मिलता हुआ नजर आएगा, जो कि uttarpradesh की अगर पूरी बात की जाए तो एक तरह से काफी बड़ा जो फायदा है वो मिलता हुआ भी लोगों तक फायदा पहुंचता हुआ नजर आएगा। तो देख सकते हैं PM Modi इस दौरान अभी यहाँ पर मौजूद है और यहाँ पर तमाम चीज़ों की जानकारी भी ले रहे हैं, लोगों मंत्रियों से चर्चा करते हुए भी नजर आ रहे हैं। तो आपको बता दें, देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आगे पहुंचे हैं और कार्यक्रम में भाग लिया, जहां वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। तो एक बड़ा फायदा मिलता हुआ, एक बड़ी सौगात मिलती हुई अवधवासियों को नजर आएगी। तो अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे, अमृत भारत को हरी झंडी दिखाएंगे। लोगों को दोहरी सौगात मिलने जा रही है, जिससे कहीं ना कहीं आवाजाही में भी लोगों को सुगम होगा। यहाँ पर जो व्यवस्थाएं हैं वो भी दुरुस्त रखी जाएंगी। तो अब यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से हरी झंडी दिखाई जाएगी और ट्रेन को रवाना करेंगे। तो यहाँ पर बड़ी सौगात देने जा रहे हैं। पंद्रह हजार करोड़ रुपए की ये सौगात परियोजनाओं का लोकार्पण शिलान्यास करेंगे। इसके साथ साथ छह वंदे भारत ट्रेनें हैं और इसके साथ ही दो अमृत ट्रेनें हैं, अमृत भारत ट्रेन जिसको हरी झंडी दिखाएंगे। इसके साथ साथ रेलवे स्टेशन है, एयरपोर्ट है, जिनका इनॉग्रेशन करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। अयोध्या धाम स्टेशन का उद्घाटन कर चुके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। अब अमृत भारत ट्रेन को और वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। यात्रियों को कहीं ना कहीं बेहद ही फायदा मिलता हुआ नजर आएगा और जो लोग हैं वो सफर कर सकते हैं आसानी से। उनके लिए सफर को आसान बनाना ही लक्ष्य है।